हाई दोस्तों किचन लाइब इस्टेल में आप लोगों को स्वागत है आज मैं बना रही हूँ चिकन बहुत ही आसानी से बनेका चलिए देखतें एक कची हम चिकन लिए है यह मेरा चमड़ी वाला जैसे चिकन का उपर में चमड़ी होता है की कलिए भी यह चाथाक भी ले सकत बावल में चिकन को डाल दिए अब जो पेष्ट बना आया है इस पेष्ट को चिकन में डाल देंगे अब इसमें डालेंगे एक चमच अल्दी पौडर एक चमच धनिया पौडर एक चमच मीड्स पाउडर, स्वात की अनुसर नमक, एक चमच जीरा पाउडर, अब सर्सो तेल डालेंगे, सबको अच्छी तरह से मिलाएंगे, एक टुकरा ने मुगा डाल रहे हैं, जो कि चिकन बनाएंगे तो चिटपटा बनेगा, तूटेगा भी नहीं चिकन, चलिए सबको मिला लेते हैं, अब हातों के मदल से भी इसे मिला सकते हैं, इस तरह से एक बार जरूर ट्राय कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेश्टी बन अब एक चमस हम जीरा डालेंगे, दो टुकरा दाल चिरनी का डालेंगे, दो तेश पत्ता डालेंगे, सबको चटकने देंगे, इधर हम चार प्यास लिए हैं, इसे चुरो चुरो पीसे इसमें काट लिए हैं, इसको फ्राय करना है, गुल्डन ब्रावन आने तक, अब को अ दाले ना है, रूर रुक के, दिमी दिमी आच में, देखिए, गॉल्डन ब्रावन मेरा प्यास हो चुका है, चली अब जो मेगिनेट होने के लिए छोड़ दिये थे, दस मिनेट के लिए, चिकन उसको डाल देंगे, देखिएगा, चमरी वाला हम चिकन लिए हैं, इसमें ब बहुत ही कम तेल से, बहुत ही कम तेल में चिकन बन के तयार होता है, देखिएगा, बहुत ही तेल छोड़ेगा, उलट पलट के, इसे प्याज के साथ में मिला लेंगे, चलिए, इसे मिला लेते हैं, ताव को तेज कर लेना है, वे तेज ताव में भूनना है, दस मिनट तक, देखिए, हम 10 मिनट तक भून लिए, देखिए, तेल कितना छोड़ चुका है चिकन में, देख सकते हैं, चलिए, ढगकर लगा के, 5 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, चलिए, 5 मिनट हो गिया है, ऐसे अच्छी तरह से भूनना है, देखिए, ऐसे गोल्डन ब्रावन आने तक, ऐसे ही फ्राइ करना है, बस एक वार ही ढखना है, दो वारा नहीं ढखना है, चलिए, इसमें अच्छी तरह से हम इसे भून लिए, अब इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालते हैं, इसका अच्छी तरह से भूनना है, भून के ही पानी डालना है, जब तरह गोल्डन ब्रावन ना हो जाए, अब उन देखिए बनके तयार अगर वेडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो सस्क्राइब लाइक जरूर कीजिएगा इस तरह से एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुंदी टेस्टी लगता को अलग तरह से चिकन बनाया है आप जरूर ट्राइ कीजिएगा